जय हिंद दोस्तों, आशा करता हूं कि आप सब लोग बेहतर होंगे। मेरा नाम है पंकज शर्मा और स्वागत करता हूं मैं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस करंट अफेयर के लेक्चर में हम बात करेंगे 1 दिसंबर 2021 की प्रमुख करंट अफेयर संबंधी घटनाओं या मुद्दों को लेकर, जिनमें सबसे पहले हम बात करेंगे पेट्र फियाला की। दोस्तों, पेट्र फियाला को हाल ही में चेक गणराज्य का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है, तो इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखेंगे, चेक गणराज्य के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को जानेंगे यहाँ पर हम। इसके बाद हम बात करेंगे नागालैंड स्थापना दिवस की। दोस्तों, नागालैंड जो है वो भारत के उत्तर पूर्व में जो सात सेवन सिस्टर हैं उन राज्यों में से एक राज्य है। इसका एक दिसंबर को स्थापना दिवस होता है, तो इस लेक्चर में हम लोग इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को जानेंगे। फिर इसके बाद फिर हम बात करेंगे श्री वेनेला सीताराम शास्त्री जी के बारे में, जो दक्षिण भारत के एक प्रसिद्ध गीतकार रहे हैं और इनका हाल ही में निधन हो गया, तो इनके बारे में भी हम लोग जानेंगे। इसके बाद हम बात करेंगे सीमा सुरक्षा बल की बीएसएफ की, क्योंकि एक दिसंबर को बीएसएफ का भी स्थापना दिवस होता है और इस साल एक दिसंबर 2021 को ये दिवस पुनः सेलिब्रेट किया गया है, तो हम लोग इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को भी इस लेक्चर में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस लेक्चर को। सबसे पहले हम बात करते हैं पेट्र फियाला की। दोस्तों, पेट्र फियाला जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे हैं, ये पेट्र फियाला जी हैं और इनको चेक गणराज्य का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया है अभी। चेक गणराज्य के नए प्रधानमंत्री बने पेट्र फियाला राजनीति में कोई नए नहीं है दोस्तों, इनके पास शासन में रहने का अनुभव भी है। ये 2014 से, याद रखिएगा 2014 से ये कंजर्वेटिव सिविक डेमोक्रेटिक पार्टी के नेतृत्व कर रहे हैं, इसके लीडर के तौर पर काम कर रहे हैं। और इतना ही नहीं, 2012-13 में इन्होंने चेक गणराज्य के शिक्षा मंत्री के तौर पर भी काम किया है। लेकिन जो 2021 में इन्हें यहाँ का प्रधानमंत्री बनाया है, उसके बाद इनके सामने कुछ बड़ी चुनौतियाँ हैं दोस्तों। सबसे पहली चुनौती जो है वो कोरोना महामारी है, और उससे बड़ी चुनौती हम बात कर लें तो कोरोना महामारी से जो प्रेरित आर्थिक मंदी है वो है। आज पूरा विश्व जो है वो कोरोना महामारी से जूझ रहा है। लगभग दो सालों से कोरोना के खिलाफ पूरे विश्व की जंग जारी है। हालांकि पिछले कुछ समय से कोरोना का प्रकोप जो है वो कम हो गया है और इसके चलते पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था जो है वो खुल चुकी है। लेकिन कहीं ना कहीं जब इसका एक नया वेरिएंट फिर देखा गया तो पूरे विश्व के सामने एक बार फिर चिंता जाहिर हो रही है। और इस कोरोना के बाद जो मंदी आई थी उस मंदी में चेक गणराज्य की स्थिति भी गंभीर है। तो ऐसे में जो पेटर फियाला है इनके काम को देखा जाएगा कि वो कैसे चेक गणराज्य को इस वैश्विक मंदी और इस मंदी से बाहर निकाल सकते हैं। क्लियर? तो चलिए ये इनका काम करेंगे, हम लोग इनको आगे भी बात करते रहेंगे भाई इनका काम का असर क्या हुआ चेक गणराज्य पे। लेकिन आज के इस लेक्चर में थोड़ा सा चेक गणराज्य के बारे में भी जानते हैं। दोस्तों, चेक गणराज्य जो है वो मध्य यूरोप का एक देश है और ये एक पूरी तरीके से लैंड लॉक्ड देश है। जैसा आप देख पा रहे हैं ये एक लैंड लॉक्ड देश है चेक गणराज्य, और लैंडलॉक्ड देश का मतलब होता है हिंदी में स्थलबद्ध, जिस ऐसा देश जिसकी सीमा किसी भी समुद्री सीमा को नहीं छूती उसे हम लैंडलॉक्ड या स्थलबद्ध देश कहते हैं। चेक गणराज्य जो है वो ऑस्ट्रिया, जर्मनी, पोलैंड और स्लोवाकिया से घिरा हुआ है। इसकी राजधानी जो है वो प्राग है। आप देख पा रहे हैं मैप में, है ना, ये पूरा देश है जो अलग-अलग देशों से यहाँ पर घिरा हुआ है, यूरोप के मध्य में स्थित है और इसकी राजधानी क्या है, प्राग है। दोस्तों चेक गणराज्य जो है ना उसके तीन प्रमुख भाग हैं। तीन प्रमुख भाग में एक है बोहीमिया, एक है मोराविया और एक है साइसिलिया। इसकी जो राजधानी प्राग है ना दोस्तों, वो इसके मध्य वाले भाग बोहीमिया पे स्थित है। कहाँ पर है? बोहीमिया पर स्थित है। इसके जो तीन प्रमुख भाग है ना, इन तीनों भागों में जो बोहीमिया वाला भाग है ना वो सबसे बड़ा, याद रखिएगा, क्योंकि इस देश का जो पूरा क्षेत्रफल है वो लगभग तीस चार सौ पचास है, है ना, तीस हज़ार चार सौ पचास वर्ग मील के आसपास है पूरा क्षेत्रफल। और इस पूरे क्षेत्रफल का लगभग बीस हज़ार तीन सौ सड़सठ वर्ग मील जो है ना वो अकेले बोहीमिया में है। इसका मतलब ये यहाँ का सबसे बड़ा क्षेत्र भी है। और इसकी जो राजधानी प्राग है ना, इसकी एक और इम्पोर्टेंट विशेषता है दोस्तों कि यहाँ पर कठपुतलियाँ जो है ना वो बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं। यहाँ की लगभग हर एक दुकान पर बाजार में आपको कठपुतली देखने को मिलती है। कठपुतलियों ने यहाँ के भाषा विकास में बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई है। और ये कठपुतलियाँ जो हैं वो राजा रानी की भी होती हैं, चुड़ैल की भी होती हैं, किसान की भी होती हैं, जानवर सभी की अलग-अलग कठपुतलियाँ यहाँ पर देखने को मिलती हैं। इसके अलावा चेक गणराज्य की राजधानी प्राग ही थी, जहाँ पर 2006 में अंतर्राष्ट्रीय जो आ, बोल सकते हैं कि एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन है उसकी जो बैठक हुई थी, उस बैठक के बाद उस बैठक के बाद हम बात कर सकते हैं कि ये चेक गणराज्य जो है यहाँ पर प्लूटो जो आपका नौवां ग्रह होता था उसको ग्रह की पदवी से हटा दिया गया था। तो वो बैठक भी आपको यहीं पर देखने को मिली थी, ठीक है। तो चलिए चेक गणराज्य के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें हमने यहाँ पे की। कुछ और फैक्ट यहाँ पर जानते हैं दोस्तों। तो चेक गणराज्य जो है वो एक संसदीय गणतंत्र है, ठीक है। यहाँ पर भी आपको संसद के अलग अलग जो है हाउसेज वो देखने को मिलते हैं। और ये 1 जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे को चेकोस्लोवाकिया के विभाजन के बाद स्वतंत्र हुआ था। जो चेकोस्लोवाकिया है उसके से अलग होकर 1 जनवरी 1993 को इसको बनाया गया था, ठीक। और मानव विकास सूचकांक में अगर हम बात करें तो ये उच्च स्तर पर है, ठीक है, उच्च स्तर पर है मानव विकास सूचकांक में। और इसकी मुद्रा जो है वो चेक कोरुना है, ठीक है। तो ये हमने बात की चेक गणराज्य के बारे में, क्लियर। चलिए अब देखते हैं नागालैंड स्थापना दिवस की। दोस्तों नागालैंड हमारे देश का उत्तर पूर्व का एक बहुत ही महत्वपूर्ण राज्य है। हमारे देश में जो उत्तर पूर्वी इलाका है उसको हम जैव विविधता हॉटस्पॉट के तौर पे जानते हैं, हिमालयन जैव विविधता हॉटस्पॉट के तौर पर है। और ये जो राज्य है नागालैंड ये उन्हीं में स्थित है। नागालैंड दोस्तों जो है वो एक समय पहले केंद्र शासित प्रदेश के तौर पर भी जाना गया। नागालैंड जो है उसकी स्थापना की यदि हम बात करें दोस्तों तो 1 दिसंबर 1963 को इसकी स्थापना की गई थी। भारतीय संघ में सोलहवें राज्य के रूप में यह अस्तित्व में आया था, क्लियर। और 1 दिसंबर 2021 को इसका 59वां स्थापना दिवस जो है वो मनाया गया था। नागालैंड पूर्वोत्तर भारत के जो सात राज्य हैं जिसको हम सेवन सिस्टर्स कहते हैं उनमें से एक राज्य है आपका नागालैंड। और इसकी राजधानी याद रखिएगा कोहिमा। कई बार एग्जाम में आपको जो प्रश्न देखने को मिलते हैं वो यहीं से देखने को मिल जाते हैं, क्लियर। तो इसकी राजधानी क्या है?
कोहिमा है। अच्छा, नागालैंड जो है इसके उत्तर में म्यांमार है, इसके, इसके पूर्व में म्यांमार है, सॉरी पूर्व में म्यांमार है, उत्तर में आपको अरुणाचल प्रदेश देखने को मिलेगा, पश्चिम में असम और दक्षिण में मणिपुर यहाँ पर आपको दिखाई पड़ता है। क्लियर। अच्छा, नागालैंड जो और म्यांमार है इन दोनों के बीच में एक पर्वत श्रृंखला है जो नागालैंड की सर्वोच्च पर्वत चोटी भी कहलाती है। इस पर्वत का नाम है सारामती पर्वत। क्लियर। ये नागालैंड और म्यांमार के बीच में एक प्राकृतिक सीमा का निर्माण भी करती है। क्लियर। अच्छा, इसके अलावा जो नागालैंड है इसकी सत्तर प्रतिशत आबादी जो है वो कृषि काम में लगती है। यहाँ की जो प्रमुख फसल है दोस्तों वो धान है। यहाँ पर धान प्रमुख तौर पर उपजाया जाता है। इसके अलावा हम बात करें तो कुल कृषि के लगभग सत्तर प्रतिशत पर ये धान की खेती करते हैं। ठीक है, तो धान यहाँ की प्रमुख फसल है। नागालैंड में जो खेती करते हैं उसको दोस्तों स्लैश या बर्न प्रणाली खेती कहते हैं और ये यहाँ पर बोल सकते हैं कि स्थानीय स्तर पर झूम खेती भी कहलाती है। एक जगह पर खेती की, वहाँ पर जगह को ख़त्म करके फिर दूसरी जगह पर खेती की, इस प्रकार से ये जगह बदल बदल के खेती करते हैं। इसको हम झूम खेती के नाम से, स्थानांतर कृषि के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, राज्य का जो दीमापुर जिला है इसमें पूरे देश से रेलवे एवं हवाई यातायात से जुड़ा हुआ, मतलब कि जो नागालैंड का दीमापुर है वही रेल और हवाई यातायात से जुड़ा हुआ जिला है, ये याद रखना है। ठीक है, नागालैंड में हर साल दिसंबर महीने में, ये दिसंबर का महीना चल रहा है इस समय नागालैंड में जो है वो इसका जो पहला सप्ताह होता है इसमें हॉर्नबिल उत्सव भी आयोजित किया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। क्लियर। नागालैंड का जो राज्य पक्षी है दोस्तों वो है ब्लाइद ट्रेगोपेन। ये आप चित्र देख पा रहे हैं, ये नागालैंड का राजकीय पक्षी है। इस प्रदेश का जो अधिकतम लगभग अट्ठासी प्रतिशत जनसंख्या जो है वो ईसाई है और लगभग नौ प्रतिशत जनसंख्या जो है वो हिंदू है। मतलब यहाँ पर ईसाई कम्युनिटी जो है उसका बहुत ज़्यादा आपको विस्तार देखने को मिल रहा है। इसके अलावा नागालैंड के राज्यपाल जो है वो प्रोफेसर जगदीश मुखी हैं। यहाँ के मुख्यमंत्री नेफियू रियो हैं। इसका उच्च न्यायालय जो है वो गुवाहाटी में है। इसका क्षेत्रफल लगभग सोलह हज़ार पाँच सौ उनासी वर्ग किलोमीटर के आसपास है। नागालैंड की जनसंख्या उन्नीस लाख अस्सी हज़ार छः सौ दो है। यहाँ से एक लोकसभा सीट है, एक राज्यसभा सीट है और विधानसभा सीट की यदि हम बात करें तो साठ है और यहाँ पर कुल जिले जो हैं वो ग्यारह हैं। तो ये नागालैंड से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी, तथ्य थे। इसके अलावा दोस्तों नागालैंड का राजकीय जो पुष्प है वो है बुरांश। यहाँ का राजकीय पशु जो है वो है सीरो, राजकीय वृक्ष जो है वो है ऑल्डर। जनघनत्व यहाँ पर आपको एक सौ उन्नीस देखने को मिलता है, मतलब यहाँ प्रति वर्ग किलोमीटर में आपको एक सौ उन्नीस लोग मिलेंगे। लिंगानुपात की अगर हम बात करें तो नागालैंड में नौ सौ इकतीस लिंगानुपात है। यहाँ के पहले मुख्यमंत्री जो थे वो पी शीलू एरो थे। नागालैंड की जो भाषा है, राजकीय भाषा दोस्तों वो अंग्रेजी यहाँ की राजकीय भाषा है और यहाँ पर दोयांग और दीखू और झांझी नदी बहती है। यहाँ पर आपको नागा, नबुई नागा, आगामी, मिकिर, चांग, सुमी ये जनजातियाँ देखने को मिलती हैं और सारामती यहाँ की सर्वोच्च ऊंची पर्वत चोटी है। ये नागालैंड के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। तो नागालैंड का स्थापना दिवस आपने सेलिब्रेट किया 59 बार। साथ ही साथ मैंने आपको इस लेक्चर के माध्यम से नागालैंड के प्रमुख तथ्य बता दिए हैं। अगर एग्जाम में यहाँ से कोई प्रश्न आता है तो डेफिनेटली आप उसको बना देंगे दोस्तों। क्लियर? चलिए आगे बात करते हैं श्री वेनेला सीताराम शास्त्री जी के बारे में। दोस्तों ये प्रसिद्ध तेलुगु फिल्म गीतकार और पद्मश्री से सम्मानित रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इनके निधन पर शोक व्यक्त किया है। श्री वेनेला सीताराम शास्त्री जो हैं वो तेलुगु फिल्म में गीतकार के तौर पर एक अपनी महत्वपूर्ण छवि बनाए हुए थे। 25 मई 1955 को आंध्र प्रदेश के अनाकापल्ले में इनका जन्म हुआ था और ये कवि भी थे, तेलुगु फिल्म जगत में प्रसिद्ध गीतकार भी थे। ये इनका चित्र है, आप देख सकते हैं, इनका हाल ही में निधन हो गया दोस्तों। अच्छा, यहाँ पर इनकी उपलब्धि की हम बात करें तो इनकी उपलब्धियों के आधार पर आंध्र प्रदेश सरकार ने इन्हें कई सारे पुरस्कार दिए हैं, जिसमें से 11 नंदी पुरस्कार इन्हें दिए गए हैं, 4 बार इन्हें फिल्म फेयर पुरस्कार भी दिया गया है। फिल्म जगत और साहित्य में इनका महत्वपूर्ण योगदान रहा है, इसलिए इनको देखते हुए 2019 में इन्हें पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। क्लियर? इन्होंने 1984 में जननी जन्मभूमि फिल्म से अपने करियर की शुरुआत की थी। उसके बाद लगभग 3 दशक तक इनका करियर रहा, जिसमें इन्होंने लगभग 3000 से भी ज़्यादा गाने गाए हैं। तो ये इनके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य रहे। दोस्तों अब बात करते हैं सीमा सुरक्षा बल की, बीएसएफ की, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस के बारे में। 1 दिसंबर को जो सीमा सुरक्षा बल है बीएसएफ जो है इसका स्थापना दिवस होता है और इसको इस बार भी हम लोगों ने सेलिब्रेट किया है, सभी सैनिक बंधुओं ने साथ मिलकर इसको सेलिब्रेट किया है। बात करें सीमा सुरक्षा बल की दोस्तों, तो ये क्यों बनाई गई थी? दोस्तों ये भारतीय सीमाओं की रक्षा के लिए बनाई गई थी और कहीं ना कहीं ये भारत पाकिस्तान युद्ध के बाद इसको गठित किया गया था। कहीं ना कहीं ये था कि हम हमारी सीमाओं को सुरक्षित करना चाहते हैं, इसलिए 1965 में पाकिस्तान के युद्ध के बाद इसका गठन कर लिया गया था। ये गृह मंत्रालय के अधीन एक व्यवस्था है दोस्तों। इस पर किसका कंट्रोल होता है दोस्तों? गृह मंत्रालय का इस पर प्रशासनिक नियंत्रण होता है। जिस प्रकार से भारत के 5 केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल हैं, उन्हीं में से एक ये जो है ये माना जाता है। क्लियर? तो आपके 5 केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों में से एक है बीएसएफ, जिसकी स्थापना जो है वो 1965 में 1 दिसंबर को ही की गई थी। सीमा सुरक्षा बल की यदि हम बात करें दोस्तों, इसमें लगभग 2.65 लाख से ज़्यादा सैनिक हैं जो पाकिस्तान और बांग्लादेश की सीमाओं पर तैनात है। याद रखिएगा, ये पाकिस्तान और बांग्लादेश की सीमा पर तैनात हैं। सीमा सुरक्षा बल के जवानों की हम बात करें दोस्तों, तो नक्सल विरोधी अभियानों में भारत पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर, बांग्लादेश के साथ जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा उस पर और एलओसी पर ये तैनात होते हैं। क्लियर? तो ये इनका तैनाती वाला एरिया रहा है। जो बीएसएफ है दोस्तों, इसमें एयर विंग भी है, मरीन विंग भी है, एक आर्टिलरी रेजिमेंट भी और कमांडो यूनिट भी है। ये अलग-अलग जो इसके क्षेत्र है वो इनमें शामिल है। ठीक है। अच्छा, सीमा सुरक्षा बल जो है हमारा वो अत्याधुनिक जहाज़ों के माध्यम से अरब सागर में सरक्रेक और बंगाल की खाड़ी में सुंदरबन डेल्टा की भी सुरक्षा करता है। भाई ये सरक्रेक है, ये भी हमारा पाकिस्तान से सीमा है और सुंदरबन का डेल्टा हमारा बांग्लादेश के साथ सीमा है। तो यहाँ पर अत्याधुनिक जहाज़ों के साथ कहीं ना कहीं इन दोनों जगहों पर भी ये सुरक्षा करता है। इसके अलावा जो सीमा सुरक्षा बल है, ज़रूरत पड़ने पर प्राकृतिक आपदाओं के दौरान जो मानवीय जीवन को बचाने के लिए काम होता है, राहत काम होता है, उसमें भी योगदान देता है, है ना। कई बार ऐसा भी हुआ है कि सीमा सुरक्षा बल को यूएनओ की जो शांति अभियान होते हैं उसमें भी भेजे गए कई सारे सैनिक को, तो ये सीमा सुरक्षा बल के कुछ इंपॉर्टेंट अभियानों में योगदान भी रहा है दोस्तों। क्लियर। अच्छा, सीमा सुरक्षा बल जो है इसके अलावा हमारे देश के जो केंद्रीय सशस्त्र बल हैं उनमें केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल जिसको आप सीआरपीएफ बोलते हैं वो भी है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल जिसको सीआईएसएफ बोलते हैं ये भी है, और भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल जिसको आईटीबीपी कहते हैं ये शामिल है, और सशस्त्र सीमा बल जिसको एसएसबी कहा जाता है ये भी शामिल है। तो कहीं ना कहीं हम बोल सकते हैं एक, ये दो, ये तीन और चौथा और पांचवा जो है आपका वो होता है बीएसएफ। तो ये मिलाकर पांच केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल हमारे पास हैं जो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये आज के करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे दोस्तों। आशा करता हूं कि आपको समझ आया होगा। समझ आया है तो दोस्तों ये लेक्चर जो है इनको आप दूसरों से शेयर कीजिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि नेक्स्ट जैसे ही कोई लेक्चर डलता है उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ जाए और आप उसको देख सकें। क्लियर दोस्तों? तो चलिए अगले लेक्चर में फिर कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के टॉपिक के साथ आपके साथ रहूंगा। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।